जमीर साथ ये जो कुछ हालात SDPI के उपर आए हैं कि लोग करना SDPI को बैंड करना है और कुछ लोगों को पकड़ा भी गया है जिसमें ये थाबित करने के कोशिच की गई है कि ये लोग बहुत जादा हंगामा करते हैं इसके बारे में आप क्या करें माधियम के मकांतरा मेरे को मानूम है के इस गौर्मेंट ने SDPI को बैंने करने के चक्कर में गर करके SDPI को बैंने से कुछ होने का नहीं है अगरी बैंन करना ही है다른 कर तो तुम बजरंगल को बैंन करो R.S.S. को बैंन करो यह तूम ऐसना SDPI को दिखा दो कि कि एसदीप ने इसा प्रोग स्पीच दिया किधर और किधर हले किए दिखो हत्यार किसके पास है अब उपन वाटसब के अंदर आरहा है आरे सिस के क्या अंदर ओपनिंग ट्रेनिंग जिरे उस तरही खासे तो ट्रेनिंग निजरे एसदीप एक पॉलिटिकल पार्टी है एक बनाया गया है वो पार्टी को बैन करेंगे मतलब क्या है इसका अब आईसी ही बैन करना है कमिनल पार्टी तो नहीं है वो कोमधी पार्टी नहीं है कोमधी पार्टी आरे से से बजरंग दल है उसको बैन करो फेला हम इसको किसी हालत में हम एसदीप को बैन करने नहीं बीजेसे पॉलिटिकल की इक पार्टी के अंदर उनके उर्करस है अवि उनके पार्टी के वर्कर ने जिए उनके पॉर्कर्टी फैपने बिछ से उनके कारी करता ने őना हम यह क्लिम विड talking कर सकते कि के एप फंगर हम के से कोनgesetz का प्नाा मी है क्या यह उसको ऊंग्रेस जाने वाले हैं उसकी तγकात कर दो अगर वो सहीं में उसके अंदर इम्वाल्मेंट है उसकी घलती है तुलो सजा लो उसके लिए माना नहीं कर रहे हैं हम कोई भी वार्क करेगा उसके पर सजा वो कोई वर्क rive्जाए भॉकह को सकता ए यह नहीं मतलब किया पार्टी बेंकर दो आज साए वह चहाए कि admit फ़inação देखे हम aries कोवे प्रक्रशला किसको मारता है जो करते बहरो जो करते हैं व Football जो करते गो एंडीचे कोई और क्षे है, वरकस went also हैं विह के लिए कोई छोइ को बाट्डि में ट्रेंग नहीं मोषपार है दों कांग्रेस जंटादल रहने दो एजधीप रहने दो तुम अगर पाटी में पार्टी मेइन डाइगे तुम रहरा कोई पार्टी मिले रहता है अभी उसका पर्सनल की है अब उसके पकड़ो उसका प्रैक्शन लो आप ऐसा थोड़ी ना है कि एक पार्टी को आप बैन करेंगे बैन करना ही है अगर अमन सुकुन हिंदुस्तान के अंदर प्रदान मंति से रिकोईस करता हूं अगर आपको सुक प्रदान के अंदर जो हिंदु, मुसल्मान, सिख, इसाई, जो चाहत, महबत से, भैचारे से किदर नहीं है वो अमन अगर आप बचाना चाहते है देश की आग भलाई चाहते है तो बन करो, RSS बन करो, बजरन दन बन करो, यह नहीं कि आप HDDP बैन करो इस करनाटका के अंदर अमिशा ने आज लखनों में यह का है, कुछ भी हो जाए, जितना प्रोटेस्ट करनाएं आप लोग कीजिए, मैं C.A. को बंद नहीं करूंगा, इस एक्ट को वापस नहीं लूँगा, इसके बारे में अप्रोटेस्ट तो अमीशा का बाप भी बोलेगा तो हम बन करने वाल मिलेगा, यह NRC प्लस C.A. जब तक वापस नहीं लिया जाएगा, यह प्रोटेस्ट रुकने वाला नहीं है, जटका लगा है, यह कद्दू को जटका लगा है, यह डरके बोल रहे है, इसके जो बोल आ रहे हैं, यह डरके बोल आ रहे हैं, बन नहीं करेंगा, मतलब हम पिश्वास है कि सुप्रेम कोट में हमको इनसाफ मिलेगा सुप्रीम कोट में सववी सती हमको इनसाफ मिलेगा अब जो करो ये साइद उनके दिमाग में बात आ गई है इसलिए वो बिंदास स्टेट्मेंट देते हैं आप जो करना है कर लो हम वापस नहीं लेंगे गर्में देरह हं देर नहीं है इंसान का पलब चार साल तो दूर की बात पल भर का भरोसा नहीं कभी भश्यों हो सकता है। मेरी मिशाल लेलो, मैं सोचा था, मैं सत्तर असी साल तक में कुछ नी होंगा, मैं घट मुठ हूँ, मेरी उमर लगती नहीं, मैं एक दम आक्टी हूँ, मैं में इंटन करके रखा है, हाली के अंदर दो महिना फैला, मेरी तब इतनासार होके, मैं सियो अटाक हुआ, अगर साथ मैं फैला में अगर हॉस्पेडल नहीं पुछता धमार, ये कद्डु का क्या फरसा, प्रद्रमांदी का क्या फरसा, थोड़ी लिखा के लिए कि ना है ये लोग, कि मैं इतनी जिन जीूंगा, करके, कोई भगवत गिता में नहीं, कोई खुरान में नहीं, कोई बैबल में न पर नहीं देंगे या इनर्सी आप नहीं करेंगे तो आपके अकाउंट को भी सीज कर दिया जाएगा जो एक लोगों के अंदर डर है उसके लिए क्या कहना चाहिए कितने अकुण को आप सीज करेंगे मेरे हिसाब से हिंदुस्तान की आबादी एक सूप इतिस कोरड है अब उ करेंगे जोर होतनी है और जेल डालेंगे अम डाकिमेंट नहीं देंगे तो क्या करेंगे जया जयाजादा कर जेल को दालेंगें चट्रके बोलते हैं अच्छाब मेरे एक छोटी से मिसाल है करनाटका कि आप बात लेलो बैंगलूर में एक जेल है, मडवाल के पास एक जेल है, उसकी केपासिटी कितनी है, दस सदार की केपासिटी है, बरबना, अब इधर से आप एक डिस्टिक में एक जेल है, जैसे के रामनगर में एक जेल है, मंडिया में एक जेल है, मैसूर में एक जेल है, चामराजनगर में तुम साथ को हावाम को gute है कि यह छल जाब वतने ने कीछ बनी तो यह आपको लगता हänder की बात। सबसे ज्याद मेरे हिसाब से यह प्रोटेस्ट के अंदर आप देखे होंगे इस प्रोटेस्ट के अंदर जो भागी हुर है। दिखने-मे मुसल्मान दिख थाह नहीं। थह क्या होता सिन्यान मुसल्मान ज्यादा करके वई कपड़ा पेंते हैं आप देखे होंगे हिस्टिरी है कभी students protest के लिए नहीं निकले थे आज students protest कर रहे हर colleges के अंदर protest हो रहा है हर campus के अंदर protest हो रहा है वज़ा क्या है वो लोग जानते आने वाले दिन के अंदर ये NRC प्लस CA जो ला है मेरी आवाम को तक्लिफाई करके अरे नरंदर मोदी जी चलो भई मुसल्मान आपके MP बोलते कि मुसल्मान पड़ा लिखा नहीं है जितने भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं टेर पंचर दालने वाले यह वेल्डिंग करने वाले अरे इंसान की एक ना एक दिन तो पंचर होना ही है वो पंचर दालने के लिए मुसल मायकरम की प्रोटेस्ट के अंदर आके उस किलाफवत किये महरास्ता के एक रिटेर जैट वो ओपन प्रोटेस्ट कर रहे गोवा के रिटेर जैट अरे उनको अखल नहीं है दरना दर मोदी जी चलो भी मुसल्मान आप पड़ा लिखा नहीं है मुसल्मान पुरा टेर पंचर को नहीं पर्मेंटर कोई नहीं रहता है पंचर दनले के लिए हमारे पास या नहीं है मगर आप भी मत भूलिए कि आप भी चाय बेचने वाले थे तो आखिर में प्रोटेस्ट करने वाले जो लोग हैं उनके लिए क्या मैसर मैं यह प्रोटेस्ट आप जारी रखो हमको यह उपर उमीद नहीं रख सकते कि हम यह वो आपस लेंगे करके इसके उपर प्रजर पड़ रहा है जैसे कि रीजनल पार्टी है जैसा हमारे 30 स्टेट है हिंदुस्तान के अंदर 30 स्टेट है उसके अंदर 14 स्टेट जैसा कि आंदरा तमिलाडो तेलंगाना केरला महरास्ता जह रहां जहां रीजनल पार्टी है सेकिलर पार्टी है प्लस कॉंग्रेस हुकूमत है वहां सब वो लोग ने फैसला कर लिया है कि हम इसको इंप्लिमेंट नहीं करेंगे इंप्लिमेंट नहीं करेंगे करके अगर करनाटा के अंदर अगर हमारी हुकूमत होती हाली के अंदर हम करते हैं कर दो पादेशन होने की दूरोत नीं है डिरने की दूरोत नीं है तंकDINGठे नी सकते हैं मेरी आवाम से हैं तो ये जो लाड़ाई है जो है मेरे साब से मेरी भी उमर पचास पर तीन साल है, मैं भी सियासत चाली साल से नजदीक से देख रहा हूँ आजादी जब से हुई कभी आजादी के बाद कभी इस तरीखे से प्रोटेश हुआ नी था और बीजेपी वाले नों ने भी कभी सोचा नी था करके इस तरीखे से प्रोटेश होएगा करके आज ये लड़ाई कैसे चल रही है आजादी के लिए जैसे लड़ाई करे थे बिटिश से जो आजादी हमनों लिया उस तरीखे से इस लड़ाई चल रही है ये लड़ाई इदर ही रोकने का नहीं है ये लाड़ाई को आगे बढ़ाना, मेरी अवाम से एक आजी जाना जिकोश से, जिदर जिदर आप प्रोटेश हो रहा है, यह नहीं कि आप चामराच पे ठलकने में हैं, जिदर भी आपको मालम पड़ा है, आपके पास वक्त निकल के, वो प्रोटेश में भागी होना, यह हमक सिर्फ यह समीदान के खलाफ है, जो बाबा साप अंबेटकर जो समीदान लिखा था, जब बाबा साप अंबेटकर को आजादी मिलने के बाद, 1944 वरसाथ में समीदान लिखने के लिए, गांदी जी प्लस नहरो समीदान किसे लिखा जाए, कौन सही समीदान लिख सकता, तो यह ताही किया कि बाबा साफ अमबेटकर को देंगे तो बाबा साफ अमबेटकर को दिया गया बाबा साफ अमबेटकर जो समीदान लिखने के लिए एक साल का टाइम नहीं लिया एक महिने में नहीं किया, दो महिने में नहीं किया कम असकम तीन साल पूरा टाइम लेके उन्होंने समीधान लिका है और वो समीधान के खिलाफ यह आक्ट आया हुआ है और यह आक्ट के खिलाफ यह अमेरिका ने नोटी सर्फ किया है यह भई तुमने अमिशा जी को भी नोटी सर्फ किया है कि तुमने ये आट के खिलाफ ये समीधान के खिलाफ तुमें आक्ट लेका, अगर आलड़ी की रही नोटिस रहुआ है और इनके से जियातिति कर रहे हिटलर हिटलर का देखिए होंगे हिटलर किया, रूल किया क्या अलब तो इलाच में उसकी किस तरीखे से मोत हुई इसकी ये भी हिटलर के रूल के जैसा करने जा रहे एक नाई दिन जाना ही है प्रदानमंती जी आपको हमको सब जाना है जाते जाते आदमी कुछ नहीं लेके जाता जाने में खड़के आख में चार आसू दाना चीए भाई ये नेक इंसान था ये चार आदमी का भलाई करके गया तो ही वो दोलत है थैंक यू शुक्रीए